गाइस, आज के इस video में हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट के factory price, wholesale price और retail price में। यहाँ पे जब कोई भी प्रोडक्ट फैक्ट्री में बनता है तो फैक्ट्री वाले उसे कितना रुपए में होलसेल वाले को बेचते हैं, होलसेल वाले उसे कितना रुपए में रिटेल वाले को बेचते हैं और रिटेल वाले कितना रुपए में उसे कस्टमर को बेचते हैं, उसके बारे में पूरे खुलासा मैं करूँगा आज। और आज के इस video जो है बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, तो आप अगर इंटरेस्टेड हो इस टॉपिक के बारे में तो मेक श्योर इस video को एंड तक देखते रहना। ऐसा जो video है सिर्फ और सिर्फ आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेगा, तो मेक श्योर हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हो तो Subscribe करके ही जाना। दो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग video को। गाइस, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक ब्रांड जो है क्या होता है। यहाँ पे आप अपना खुद का भी एक ब्रांड बना सकते हो और जो बड़ी-बड़ी जो कंपनी होते हैं वो भी अपना खुद का ब्रांड बना के ही रखे हैं। तो यहाँ पे कोई भी कंपनी जो है एक बार में बड़ा सा ब्रांड जो है बना के बड़ी तरीके से बड़ा इन्वेस्टमेंट करके कोई भी प्रोडक्ट को सेल नहीं करता। सबसे पहले वो जो है एक छोटा ब्रांड बनाता है, यानी छोटे लेवल पर शुरुआत करता है, धीरे-धीरे करके जाके वो जो है एक बड़ा सा ब्रांड जो है बनता है। और यहाँ पे मैं किसी भी ब्रांड का नाम नहीं लूंगा कि ये जो ब्रांड है इतने सस्ते में फैक्ट्री में बनाता है अपने प्रोडक्ट को और इतने महंगे दामों में अपने प्रोडक्ट को बेचता है मार्केट में। इसी तरीके का मैं किसी भी ब्रांड का नाम नहीं लेने वाला हूँ, बट मैं आपको एक बेसिक आइडिया दूंगा कि किस तरीके से ब्रांड वाले जो है अपने प्रोडक्ट को बनाते हैं और मार्केट में उसे बेचते हैं और कितना प्रॉफिट वहाँ पे उन लोगों को मिलता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोबाइल फ़ोन एसेसरीज, यानी मोबाइल फ़ोन में जो लगने वाला सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मोबाइल फ़ोन का चार्जर। तो यहाँ पे जो सैमसंग है या फिर नोकिया है, रियलमी है, ये लोग जो है अपना खुद का चार्जर को मैन्युफैक्चर करते हैं, तो उनके बारे में हम बात नहीं करेंगे। बाकी जो लोकल ब्रांड होते हैं, लोकल तो नहीं बोलूँगा बट मोबाइल फ़ोन के लिए जो चार्जर बनाते हैं, ठीक है, जैसे कि बहुत सारे अलग भी ब्रांड हैं जो कि मोबाइल फ़ोन के लिए चार्जर बनाते हैं, तो उन ब्रांड को उस चार्जर को बनाने में कितना रुपये का खर्चा होता है और वो कितना रुपये में बेचते हैं मार्केट में। अभी अगर हम एक चार्जर के मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे जब कोई भी फैक्ट्री वाला एक चार्जर को मैन्युफैक्चरिंग करता है तो वहाँ पे एक चार्जर को मैन्युफैक्चरिंग करने का जो कॉस्ट है वो है 20 से 30 रुपये, ठीक है। 20 से 30 रुपये में एक जो चार्जर है 2.3 एम्पियर का या फिर 3.4 एम्पियर का जो चार्जर है वो 20 से 30 रुपये में मैन्युफैक्चरिंग हो जाता है। और जो ब्रांड है, जो फैक्ट्री है, वो होलसेल वाले को बेचते हैं 30 से लेके 40 रुपये में, ठीक है। और जो होलसेल वाले होते हैं वो रिटेल वाले को बेचते हैं 50 से लेके 80 रुपये में, यानी 50 से लेके 80 रुपीज़ के बीच में होलसेल वाले रिटेल वाले को बेचते हैं। और रिटेल वाले जो है उसे 250 से 300 रुपये में, 200 से 250 रुपये में अपने हिसाब से उसे बेच देते हैं। क्योंकि यहाँ पे अब देखो, यहाँ पे 30 रुपये का चार्जर जो है 250 रुपये में कैसे कस्टमर तक पहुँच गया। हालांकि चार्जर बुरा नहीं होता है, यहाँ पे जो प्रॉफिट मार्जिन है वो किस तरीके से कितना कितना यहाँ पे जुड़ा हुआ है वो आप समझ लो, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे जो डेटा केबल होता है, ठीक है, जो डेटा केबल आपने देखा, चाहे वो टाइप सी के लिए हो, माइक्रो यूएसबी के लिए हो, जब वो फैक्ट्री उसे बनाता है ना तो उसे जो है 6 से लेके 10 रुपये का मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आता है। और वही होलसेल वाले और फैक्ट्री वालों से जब खरीदते हैं तो 15 से लेके 17-18 रुपये में उसे खरीद लेते हैं। और होलसेल वाले रिटेल वाले को जो है तीस से लेके पैंतीस रुपये, चालीस रुपये इस तरीके से बेचते हैं। और जो रिटेल वाले होते हैं, जो दुकानदार होते हैं, वो कस्टमर से सत्तर, अस्सी, सौ रुपये में उसे बेचते हैं। यहाँ पे अलग अलग तरीके का डेटा केबल है। डेटा केबल का क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि क्वालिटी जो है उसका कितना अच्छा है, वो बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करता है। बाकी ये जो बेसिक है वो आप समझ लो, ठीक है। उसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, जैसे कि मोबाइल फ़ोन का टेम्पर्ड ग्लास हो गया या फिर जो बैक कवर हो गया। तो टेम्पर्ड ग्लास को बनाना बहुत ही ज़्यादा कम एफर्ट के साथ में बहुत ही कम प्राइस में वो टेम्पर्ड ग्लास जो है बन जाता है। जब टेम्पर्ड ग्लास फैक्ट्री में बनते हैं ना, तो उसका जो प्राइस है वो है एक से लेके दो रुपये, यानी एक से दो रुपये का जो है मैन्युफैक्चरिंग खर्चा आता है फैक्ट्री वालों को। और जो फैक्ट्री वाले होते हैं वो होलसेल वाले को पाँच से लेके छः रुपये में बेच देते हैं और वो होलसेल वाले जो है रिटेल वालों को बारह से लेके पंद्रह रुपये, बीस रुपये इस तरीके से जो है बेचते हैं। और जब रिटेल वाले अपने कस्टमर को बेचते हैं ना, तो पचास रुपये, सत्तर रुपये, अस्सी रुपये, सौ रुपये ग्लास गार्ड के ऊपर जो टेम्पर्ड ग्लास है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसको जो है कितना रुपये में बेचा जाएगा। बाकी उसके अलावा बहुत सारे और भी एसेसरीज हैं, जैसे कि यहाँ पे डिस्प्ले हो गया, चार्जिंग कनेक्टर हो गया या फिर ईयरफोन वगैरह हो गया। तो यहाँ पे ईयरफोन वगैरह की बात करें तो यहाँ पे ईयरफोन वगैरह को फैक्ट्री वाले, यहाँ पे ईयरफोन में बहुत सारे ब्रांड हैं, काफ़ी सारे ब्रांडेड ईयरफोन भी हैं और काफ़ी सारे नॉन ब्रांडेड ईयरफोन भी हैं। तो यहाँ पे जितने भी सारे नॉन ब्रांडेड ईयरफोन है ना, जो कि आप मार्केट में जाके देखोगे तो सत्तर अस्सी रुपये के बीच में आ जाते हैं। उनका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जब फैक्ट्री में वो बनता है तो आठ से लेकर दस रुपये के बीच में उसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आता है। और फैक्ट्री वाले उसे जो है जब होलसेल वाले को बेचते हैं तो वो जो है पंद्रह से सोलह रुपये में बेच देते हैं, पंद्रह से बीस रुपये के अंदर, ठीक है, वो जो है बेच देते हैं। और होलसेल वाले जो रिटेल वाले को बीस से लेके तीस चालीस रुपये अपने हिसाब से, अपने मर्जी के हिसाब से उसे बेचते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई यूनियन नहीं है, कोई भी ऐसे रुकावट नहीं है। यहाँ पे आप अगर उसी तरीके के प्रोडक्ट में देखोगे तो यहाँ पे कोई भी जीएसटी वगैरह का कोई भी लफड़ा नहीं है। तो यहाँ पे उसे जो है अपने हिसाब से बेचते हैं और जो रिटेल वाले होते हैं वो भी अपने मन मर्जी के हिसाब से उसे बेचते हैं। कस्टमर को पहचान करके वो लोग जो है अपने हिसाब से उसे बेचते हैं। किसी कस्टमर को सौ रुपये में बेचेंगे, किसी कस्टमर को अस्सी रुपये में बेचने बेचेंगे, अपने हिसाब से वो लोग जो है बेच देते हैं। वही अगर हम बात करें हार्डवेयर पार्ट्स के बारे में, तो यहाँ पे हार्डवेयर पार्ट्स के ऊपर जो है एक डेडिकेटेड वीडियो हो सकता है। बट मैं एक बेसिकली आपको समझाऊँ तो डिस्प्ले में भी यहाँ पे बहुत सारे ब्रांड हैं जो कि डिस्प्ले को मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो डिस्प्ले, एक डिस्प्ले को जो है बनाने का खर्चा जो है पाँच सौ रुपये से लेके आठ सौ रुपये के बीच में आता है एक नॉर्मल आईपीएस डिस्प्ले को बनाने में। और वही डिस्प्ले होलसेल में जब जाता है बारह सौ से तेरह, चौदह, पंद्रह सौ के अंदर में जाता है और होलसेल वाले उसे रिटेल वाले को अठारह सौ, उन्नीस सौ में बेचते हैं और रिटेल वाले कस्टमर को लगा के पच्चीस सौ, तीन हज़ार रुपये में उसको बेच दिया जाता है। बाकी सुपर एमोलेड जो डिस्प्ले होता है उसके बारे में बात करें तो उसको बनाने का खर्चा थोड़ा सा ज़्यादा आता है। यहाँ पे ब्रांड जब कोई भी सुपर एमोलेड डिस्प्ले को बनाते हैं ना, तो वहाँ पे 800 से 1200 रुपये तक का खर्चा आता है मैक्सिमम। और वही जब होलसेल वाले को वो लोग बेचते हैं तो 1500 रुपये तक जो है बेच देते हैं। बाकी होलसेल वाले रिटेल वाले को उस डिस्प्ले को जो है बाईस सौ तेईस सौ रुपये में बेचते हैं और रिटेल वाले उसको लगा के अपने मन मर्जी हिसाब से बेच देते हैं। और बहुत सारे इसमें बहुत सारे क्वालिटी हैं, बहुत सारे चीज़ों को वहाँ पे चेक किया जाता है। बाकी उसके बारे में आप अगर बोलोगे तो मैं डेडिकेटेड वीडियो जो है एक बना दूंगा कि एक डिस्प्ले को मैन्युफैक्चरिंग करने किस तरीके से करते हैं, वहाँ पे कितना प्रॉफिट मिलता है और किस तरीके से आप क्वालिटी वगैरह को चेक कर सकते हो और क्या-क्या क्वालिटी में डिस्प्ले जो है आते हैं। तो गाइस ये थे कुछ चीज़ें जो कि एक नॉर्मल बिजनेसमैन को जानना चाहिए। और आप में से काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पे हम डायरेक्टली फैक्ट्री में क्यों नहीं कॉन्टैक्ट कर लेते ताकि हमको ज़्यादा सस्ते में सामान जो है मिल जाए। तो ऐसा आप कर सकते हो, बट आप तभी कर सकते हो जब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आप जो है सामान को रख सको, उसको ऑर्डर कर सको, उसको सेल कर सको। आप अगर एक नॉर्मल दुकान चलाते हो और आप जो है उतना क्वांटिटी में सामान को अफोर्ड नहीं कर सकते, उतना क्वांटिटी में सामान को सेल नहीं कर सकते, तो आप जो है फैक्ट्री में कॉन्टैक्ट करना आपके लिए बिल्कुल भी वर्थ नहीं होगा, क्योंकि फैक्ट्री वाले जो है 10 पीस 15 पीस के ऊपर तो डील करेंगे नहीं, वहाँ पे उनको जो है मैक्सिमम 1000 पीस, 2000 पीस, 5000 पीस के ऊपर ही डील करेंगे। तो यहाँ पे आप अगर एक नॉर्मल शॉप वाले हो तो आप होलसेल में जाके डील कीजिए, ना कि फैक्ट्री में। तो गाइस उम्मीद है आपको ये जो वीडियो है ये पसंद आया होगा। फिर भी कोई भी सवाल या फिर सुझाव है इस टॉपिक से रिलेटेड तो मेक श्योर इस वीडियो को कमेंट में या फिर Instagram पे मुझे पर्सनली पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही guys, thank for watching, thank you.